हेलो एवरीबॉडी, मेरा नाम है विशाल, मैं रिसर्च एनालिस्ट हूँ Stockbox Technologies में। Stockbox एक SEBI registered research analyst firm है एंड यहाँ पर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Business Standard Analysis वीडियो। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बिजनेस न्यूज़पेपर्स के कुछ बढ़िया आर्टिकल्स। इन आर्टिकल्स के कॉज और इफेक्ट्स को एनालाइज करेंगे, ओवरऑल सीखेंगे कि कैसे एक बिजनेस न्यूज़पेपर के आर्टिकल को हमें पढ़ना चाहिए, किस तरीके से, अ, क्या टॉपिक रिलेटेड है, हम यहाँ पे रिलेट भी करेंगे सारी चीज़ों से। सो, शुरुआत करते हैं आज के सबसे पहले आर्टिकल से। पहला आर्टिकल है OYO starts first luxury hotel in Dubai to boost portfolio. OYO सबने नाम सुना होगा इसका, बहुत ही बड़ा unicorn, one of the most famous startups, and ये लग्जरी होटल के सेगमेंट में आ रहे हैं। तो अभी तक ओयो फेमस किस लिए था? बहुत ही बजट होटल के लिए, राइट। ये लोगों को बहुत ही बजट प्राइस पे होटल्स प्रोवाइड कर देता था, चाहे आप किसी भी सिटी में हो। तो इसका सेगमेंट था कि बजट होटल्स बनाएगा, मिडिल क्लास लोगों को सर्व करेगा, बट अब इन्होंने पहला लग्जरी होटल ओपन किया है दुबई में, अपने पोर्टफोलियो को बढ़ाने के लिए। पोर्टफोलियो इन द सेंस कि जो होटल्स हैं और सर्विसेज हैं, सर्विसेज के पोर्टफोलियो की बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे। तो ट्रैवल टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म, यहाँ पे बात किसकी हो रही है? Travel technology platform OYO. Monday को इसने अनाउंस किया कि ये पहला लग्जरी होटल ओपन कर रहा है दुबई में, जिसका नाम है Palais Royal Reflections Hotel and Spa. IPO भी आने वाला है बहुत ही जल्दी। आईपीओ का मतलब मैं बता दूं, जो लोग बहुत ही, आ, मतलब नए हैं, स्टॉक मार्केट के बारे में नहीं पता, स्टॉक मार्केट में जब कंपनी पहली बार अपनी कंपनी को लिस्ट करती है तो वो होता है आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। पहली बार जब पब्लिक के लिए अवेलेबल होते हैं किसी कंपनी के शेयर्स परचेज करने के लिए, वो होता है आईपीओ। तो यहाँ पे ये अपने प्रीमियम प्रॉपर्टी पोर्टफोलियो को ग्लोबली बढ़ाना चाहते हैं, प्रीमियम सेगमेंट में भी घुसना चाहते हैं। कंपनी एक्सपेक्ट कर रही है कि नंबर ऑफ इंडियन टूरिस्ट तो स्पेशली दुबई में जाने वाले हैं, क्योंकि वीज़ा पॉलिसीज़ काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स हो रही है। तो देखिए कंपनी किस तरीके से रिसर्च करती है। कंपनी ये नहीं सोचती कि मेरा होटल का बिजनेस है, ठीक है यहाँ होटल खोल लेते हैं, यहाँ आ रहा है। इन्होंने प्रॉपर रेगुलेशंस को ये स्टडी करते हैं अलग-अलग कंट्रीज़ के कि किस कंट्री में कितने रिलैक्स, अ, आप देख सकते हैं कि रेगुलेशंस होने वाले हैं, वीज़ा पॉलिसीज़ आने वाली है, कहाँ कौन सी कंट्री के सबसे ज़्यादा टूरिस्ट आने वाले हैं, उस कंट्री में एवरेज इनकम क्या है, एवरेज टूरिस्ट कितना स्पेंड करता है, इस ये सारी चीज़ें कैलकुलेट करते हैं, रिसर्च करते हैं, उसके हिसाब से अपने होटल रूम्स के प्राइजेस को भी ये मार्क करते हैं कि इन्हें ऊपर रखना है, नीचे रखना है, किस टाइप की सर्विसेज प्रोवाइड करनी है। So there is a lot of research that goes into this these kind of decisions, ठीक है। ऐसे नहीं कि अरे दुबई में, uh, let's open a hotel in Dubai, बस ऐसे जाके होटल रैंडमली ओपन कर लिया बिकॉज ये जगह सस्ती है या लीज सस्ता है। No, they don't care about these things. इनके पास पैसों की कमी नहीं है, राइट। सो ओयो एक्सपेक्ट कर रहा है कि एक लाख से ज़्यादा इंडियन टूरिस्ट आएंगे दुबई में इस साल। एंड दुबई फेवरेट डेस्टिनेशन भी रहा है इंडियन ट्रैवलर्स के लिए, लग्जरी शॉपिंग वहाँ होती है, स्टनिंग आर्किटेक्चर है, वाइब्रेंट कल्चर है। तो यहाँ पे Number of Indian tourist increase होने वाले हैं, अच्छे खासे लोग जॉब के लिए भी आएंगे एंड लोग आएंगे बिजनेस के काम से प्लस घूमने के लिए भी। सो, यहाँ पे प्रीमियम प्रॉपर्टी फुटप्रिंट्स को इंक्रीज करना चाहते हैं ये। ओयो की करीब 700 प्रॉपर्टीज है यूएई में एंड 200 तो सिर्फ दुबई में है। तो ओयो को अगर आप इंडियन एंटिटी के नाम से जानते हैं तो आप देखिए कि दुबई में सात सौ, यूएई में 700 प्रॉपर्टी होना कितनी बड़ी बात है, एंड 200 तो सिर्फ दुबई में है। और इंडिया सबसे बड़ा सोर्स है, ठीक है, the biggest source country for Dubai tourism. Dubai tourism में सबसे बड़ा सोर्स क्या है? इंडिया। सबसे ज़्यादा लोग इंडिया से आते हैं दुबई में। तो यहाँ पे पूरा फ़ायदा उठाना चाहता है ओयो यहाँ पे, और दुबई में भी ये इंडियन कस्टमर्स को टारगेट कर रहे हैं। आप ऐसे सोचिए, यूजुअली क्या होता है, आप फॉरेन कंट्री में जब बिजनेस ओपन करते हैं तो आप फॉरेनर्स को सर्विस देना चाहते हैं, बट कुछ ऐसे कई सारे बिजनेस हैं और ओयो ने भी ऐसे ही सोचा कि we will serve Indian customers, we have to build something जो अट्रैक्ट करे वहाँ पे भी इंडियन कस्टमर्स को। सो लेट्स सी ये इनिशिएटिव कैसा रहता है, दुबई यूएई के अलावा भी कहाँ पे ओयो एक्सेल कर पाता है। आते हैं एक Editorial आर्टिकल पे, ये एक Editorial है एंड यहाँ पे हम बात कर रहे हैं काफ़ी एक फेमस टॉपिक की, ऑनगोइंग कॉन्वर्सेशन भी काफ़ी रहता है ये अगर आप देखें तो इसका नाम है hybrids in EV era. EV क्या हो गया हमारा? Electric vehicle, right? Electric vehicle मतलब आप प्रॉपर फुल्ली इलेक्ट्रिक व्हीकल चला रहे हैं जिसमें सिर्फ बैटरी है, उसे आपको चार्ज करना होगा एंड वो उसके बाद आप उसे यूज़ कर सकते हैं। So that is fully electric. लेकिन आपको फुल्ली इलेक्ट्रिक चलाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको डर लगता है कि नहीं यार ईवी में रेंज कम है, कुछ इमरजेंसी हुई, बैटरी नहीं हुई तो चार्ज करने में कुछ घंटे तो लगेंगे, राइट? काफ़ी सारी अभी भी डीमेरिट्स हैं, तो इसका भी सोल्यूशन निकाला है कंपनीज ने और कई सारी कंपनीज तो सिर्फ इस पे ही फोकस कर रही है। इस सोल्यूशन का नाम है हाइब्रिड्स, ठीक है। नाम से ही आप समझ रहे होंगे Hybrid मतलब यहाँ मिलेगा हमें दो चीज़ों का कॉम्बिनेशन। वो दो चीज़ें क्या है? सबसे पहला आप देखेंगे ज़्यादातर ईवी प्लस पेट्रोल। ये Hybrid इंडिया में अभी भी काफ़ी सारी कार्स में आई है। अगर आप देखिए होंडा सिटी, ठीक है, इसमें मिल जाएगी। टोयोटा काफ़ी सारी Hybrid कार्स आ रही है। टोयोटा और जापानीज़ कंपनीज, मैं बोलूँगा जापानीज़ कंपनी से एक ऐसी कंपनी है जो गाड़ियों में सिर्फ ईवी पे फोकस बिल्कुल नहीं कर रही। हाई जापानीज़ हाइड्रोजन पे भी काम कर रहे हैं, राइट? ये लोग हाइड्रोजन पे काम कर रहे हैं। इसके अलावा ये लोग Hybrid पे काम कर रहे हैं ज़्यादातर। उन्हें लगता है कि Hybrid ज़्यादा प्रैक्टिकल टेक्नोलॉजी है लोगों के लिए रादर देन ईवी। तो आइए जानते हैं आगे Editorial में क्या लिखा है। तो इंडियन पैसेंजर कार मार्केट सून एक फॉग देखने वाला है in the road in its journey towards electrification. Until now pure electric vehicles, ठीक है, ये फ्लेवर थे डे के, लेकिन Hybrid टेक्नोलॉजी अब इमर्ज कर रही है एंड एक इंपॉर्टेंट गेम चेंजर भी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा पोटेंट और इफेक्टिव ऑल्टरनेटिव है जो कस्टमर्स को इंटरनल कंबशन इंजन से दूर लेके जाएगा क्लीनर ऑप्शंस के पास। तो इंट्रो में जो आ, हमारे राइटर हैं, ऑथर है, वो ये कह रहे हैं, इन्होंने बस एक स्मॉल इंट्रो दिया है जहाँ ये कह रहे हैं कि इलेक्ट्रिफिकेशन की जो जर्नी है हमारी, कि फुल्ली इलेक्ट्रिक हमें बनाना है अपने देश को, इसमें एक बहुत बड़ा कांटा आने वाला है। कांटा क्या है ये? ये है प्योर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के against hybrid vehicles, hybrid technology. Hybrid technology game changer है, लेकिन इंडिया में कुछ प्रॉब्लम्स भी है जो मैं अभी नहीं कोट करूंगा, मैं वेट करूंगा कि ऑथर ने इसके बारे में क्या लिखा है। तो एक इतना पोटेंशियल है इसके अंदर कि ये इंटरनल कंबशन इंजन वाले लोगों को ये ज़्यादा पसंद आएगा as compare to electric vehicles, अगर उनको ऑप्शन दिया जाए तो। तो despite limited range of hybrid, hybrid vehicles that that are offered in India, जो लिमिटेड रेंज है Hybrid व्हीकल्स की जो इंडिया में ऑफर किए जा रहे हैं, सेल काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। अगर आप देखें एल्बिट अ स्मॉल बेस, बहुत ही कम कार्स है इंडिया में Hybrid, ये बात बिल्कुल सही है। इनको सब्सिडीज और टैक्स बेनिफिट्स भी नहीं मिल रही है जो इलेक्ट्रिक को मिल रही है, लेकिन स्टिल इनकी सेल्स बहुत अच्छी है। और यूएस में भी अगर आप देखें तो ईवी की सेल्स कम हो रही है। दुनिया भर में अगर आप देखें तो ईवी की सेल्स अब बहुत फ्लैटन हो रही है, मतलब ग्राफ जो इस तरीके से बढ़ रहा था अब ये ऐसे फ्लैट होते जा रहा है, ठीक है, क्योंकि अब लोग इससे थोड़े परेशान भी हो रहे हैं। लोगों के ऊपर बहुत जल्दी ऐसा भी हो रहा है कि इम्पोज किया जा रहा है चेंज को। चेंज यूजुअली आने में थोड़ा टाइम लगता है, लोगों को अडाप्ट करने में थोड़ा टाइम लगता है चीज़ों को, बट यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है कि बहुत जल्दी इम्पोज किया जा रहा है, स्पेशली कई स्पेसिफिक वेस्टर्न कंट्रीज़ में। सो, आगे जानते हैं कि इन्होंने क्या लिखा है। इन्होंने लिखा है कि ईवी लैंडस्केप ना, इसमें बहुत बड़ा चेंज आने वाला है। एंड यहाँ पे नूमरो उनो मारुति सुजुकी का डिसीजन है कि वो Hybrid टेक्नोलॉजी के साथ जाएगा, जहाँ पे ये सस्ती गाड़ियाँ निकालेगा, Hybrid गाड़ियाँ निकालेगा, ना कि प्रॉपर इलेक्ट्रिक पे फोकस करे। आज भी आप देखें मारुति सुजुकी की एक भी इलेक्ट्रिक कार आपको नहीं मिलेगी। टाटा ने पूरी इलेक्ट्रिक फ्लीट बना दी, महिंद्रा लॉन्च कर रहा है, एमजी देखिए, सारी कंपनीज सिर्फ ईवी के पीछे पागल हैं, लेकिन एक मारुति सुजुकी बहुत ही अलग सोच रहा है यहाँ पे। और ईवी तो अभी तक नहीं निकाला उन्होंने, वो कह रहे हैं वो निकालेंगे क्या, Hybrid टेक्नोलॉजी, वो भी लो कॉस्ट। तो इनका गोल क्या रहेगा, Hybrid टेक्नोलॉजी निकाले और लो कॉस्ट, लो कॉस्ट ये अपनी कार्स को बनाए, ताकि मिडिल क्लास को ये सबसे ज़्यादा टारगेट कर पाए। सो यहाँ पे देखना है कि इनकी जो फ्लीट है ऑलरेडी बलेनो, स्विफ्ट, फ्रॉन्क्स और जो एग्जिस्टिंग रेंज है ग्रैंड विटारा और इन्विक्टो की, ये लाइकली शेकअप कर सकती है पूरे ऑटोमोबाइल मार्केट को, क्योंकि यहाँ पे ये Hybrid टेक्नोलॉजी ला सकते हैं इन सारी एग्जिस्टिंग कार्स में। एंड ये बहुत बड़ी परेशानी हो सकती है किसके लिए, टाटा मोटर्स एंड महिंद्रा के लिए, जो पूरा अपना बैंड वैगन डिच करके कहाँ चले गए, ईवी के ट्रेन पे कूद गए कि भाई हम तो ईवी पे जा रहे हैं, हमें Hybrid वगैरह से मतलब ही नहीं, हम प्रॉपर जाएंगे ईवी में। और इंडियन गवर्नमेंट ने भी क्या किया, पेशेंटली सपोर्ट किया ईवी रेवोल्यूशन को। लेकिन क्या हुआ उसके बाद, हमें अभी भी कुछ बहुत खास इंटरेस्ट देखने को नहीं मिल रहा। इंडिया में अभी फिर भी ग्रोथ अच्छी है, बट ओवरऑल अगर आप ग्लोबली देखें तो ईवीज में जो इंटरेस्ट है लोगों का ये काफ़ी कम हो गया है। टोयोटा सुजुकी बहुत ही अग्रेसिवली गवर्नमेंट के पीछे लगे हुए हैं कि भाई आप gst कम करो Hybrid गाड़ियों के लिए भी, क्योंकि आपने इंसेंटिव ईवी को इसीलिए दिया है क्योंकि ईवीज पोल्यूशन कम करती है, तो Hybrid भी तो पोल्यूशन कम करती है। Hybrid पे आप उतना ही टैक्स लगा रहे हो जितना आप प्योर पेट्रोल इंजन पे लगा रहे हो, 28% का रखा है, तो इसको कम करके 12% लाओ, ईवी पे आप 5% लगाते हो सिर्फ। तो इवन जो हमारी यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी जी हैं, उन्होंने भी ये कहा कि Hybrid कार्स काफ़ी कम पोल्यूशन कर रही है पेट्रोल कार से, और दोनों पे 28% टैक्स लगाना डज not make sense. आप पनिश कर रहे हो किसी को क्लीन एनर्जी बनाने के लिए, तो इसको कम से कम 12% पे लाओ, राइट। और ये टेक्नोलॉजी बढ़िया भी है, आप Hybrid पे काम कर रहे हैं, है ना, तो आप इलेक्ट्रिक पे तो कर ही रहे हैं, साथ में आपके पास पेट्रोल इंजन है, तो लोग इस चेंज को जल्दी अडाप्ट करेंगे एज कंपेयर टू पेट्रोल को पूरी तरीके से डिच करके ईवी पे शिफ्ट होने के। सो ये एक बहुत ही बढ़िया डिसीजन हो सकता है यहाँ पे। टोयोटा सबसे पहला कार मेकर था जिन्होंने बेट किया Hybrid पे, जो इनका प्राइस मॉडल था 1997 में यहाँ से। और ऑफकोर्स इन्होंने इन काफ़ी मजाक भी उड़ाया जाता है टोयोटा का, ठीक है, अभी भी हाइड-, हाइड्रोजन कार्स पे काम कर रहे हैं। सो यहाँ पे टोयोटा को कुछ ना कुछ आगे विजन में नज़र आ रहा है Hybrid में, जो बाकी कंपनीज इग्नोर कर रही है, और इसीलिए इतना बिलियंस ऑफ डॉलर इन्वेस्ट कर रहे हैं। ये जापानीज कंपनीज कोई छोटा अमाउंट इन्वेस्ट नहीं कर रही है, ये चाहे तो ईवी पे भी वर्क कर सकती है, बट इन्हें लगता है कि सबसे बेस्ट ऑल्टरनेटिव क्या है हमारे पास है Hybrid technology. And Maruti Suzuki, जिसके, ऑफकोर्स सुजुकी के साथ इनकी पार्टनरशिप है, तो इन्होंने भी रियलाइज़ किया कि इन्हें अपने पोर्टफोलियो को बढ़ाना होगा, बड़ी कारें लॉन्च करनी होगी, जैसे कि एसयूवी। मारुति पिछले 5 सालों में पीछे इसीलिए रहा है क्योंकि एसयूवीज मारुति की तरफ से देखने को ही नहीं मिली। हमेशा मिडिल क्लास पे ज़्यादा फोकस किया, 4 लाख, 5 लाख, 6 लाख, 7 लाख की कार्स पे इन्होंने ज़्यादा फोकस किया, एंड वो कार्स इनकी बिकी भी है, डोमिनेट भी किया है इन्होंने। तो मारुति सुजुकी ने साइन किया है प्रोडक्शन शेयरिंग एग्रीमेंट टोयोटा के साथ, जहाँ पे टोयोटा की कैपेसिटी इसके लिए ईयरमार्क कर दी गई है कि आपकी मान लीजिए फॉर एग्जांपल 20% जो प्रोडक्शन कैपेसिटी वो हम यूज़ करेंगे, तो मार्केट में खुद ही अपना कैपेसिटी इनका एक्सपेंशन वो करने वाला है, ठीक है। पहले तो पार्टनरशिप किया और बाकी अपनी जो, अ, एग्जिस्टिंग कैपेसिटी है इसे भी ये इंक्रीज करेगा। तो यहाँ पे पूरी तरीके से मारुति चाहता है कि वो किसी एक बैंड वैगन पे ना जाए, एक ही ट्रेन पे ना कूद जाए, और इसीलिए ईवी में भी मारुति ने हड़बड़ी नहीं की और अब वो Hybrid की तरफ जाना चाह रहा है, क्योंकि इंडिया नहीं, वो एक ग्लोबल पैटर्न देख पा रहा है कि ग्लोबली ईवीज अब इतना अच्छा नहीं कर रही, लोग ज़्यादा खुश नहीं हो रहे हैं ईवी से, इम्प्रेस नहीं कर पा रही है। सो ये एक बहुत बड़ा रियलाइजेशन है जो इसे पेशेंस रखने की वजह से मिला है। तो Hybrid रिसर्जेंस एक सिग्नल है कि फुल्ली इलेक्ट्रिक मोबिलिटी रेवोल्यूशन में ज़्यादा वक्त लगेगा। यस, पूरी तरीके से ईवी कार अगर आप चाहते हैं इंडिया में आए या किसी भी दुनिया में आए तो इसमें समय ज़्यादा लगेगा। इंडिया प्राइमरी बॉटल ने क्या है हमारा सबसे बड़ा है लार्ज बैटरी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना। इंडिया में पेट्रोल स्टेशंस ऑलरेडी हैं हमारे पास, लेकिन बैटरी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना इज़ नॉट ईजी। और जिस हिसाब से आप देखें पेट्रोल पंप पे इतनी लाइन लग जाती है, तो अगर सारी कार्स ईवी हो गई लेट्स से अगले दस साल में, जो कि बहुत ही छोटा टाइम है, बहुत ही इम्पॉसिबल टास्क है ये, बट अगर ऐसा हुआ तो हमारी टेक्नोलॉजी हम बिल्ड ही नहीं कर पाएंगे इंफ्रास्ट्रक्चर की, जहाँ पे हम सारे कार्स को पब्लिक स्पेस दे पाएँ उन्हें चार्ज करने के लिए, राइट, उन्हें इतनी स्पेस दे पाएँ, इतना पंप्स, इतने चार्जिंग स्टेशन हम लोग बिल्ड कर पाएँ। सो इस, इसमें टाइम लगेगा और बेटर यही होगा कि हम क्योंकि एक परमानेंट चेंज करना चाह रहे हैं हमारे एनवायरनमेंट में, हमारे ग्लोबली पूरी दुनिया में, तो हम उसके लिए थोड़ा समय लें और जल्दीबाजी में ना करें। आते हैं दूसरा आर्टिकल पे, China wants EU to scrap EV tariffs. अब ये भी ईवी से रिलेटेड है। अभी कुछ दिन पहले मैं बता दूं, मैंने कवर किया था businessnews में ही कि यूरोपियन यूनियन ने एक नया ईवी टैरिफ लॉन्च कर दिया है चाइना से आने वाली व्हीकल्स पे। कहा है कि 30-35% हम इन पे एक्स्ट्रा टैक्स लगाएंगे। चाइना बहुत नाराज़ हुआ और अब इन्होंने अल्टीमेटम दिया है ईयू को, कहा है कि ईवी टैरिफ को हटाओ वरना हम भी और टैरिफ्स लगा देंगे आपके ऊपर, एंड ये एक ट्रेड वॉर शुरू हो जाएगा। सो, अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रही है तो प्लीज़, uh, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा एंड वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो बीजिंग यहाँ चाहता है कि यूरोपियन यूनियन ये सारे जो इसने टैरिफ्स और ये वो इम्पोज किए हैं ना चाइनीज़, uh, व्हीकल्स पे, इसको फाड़े और फेंक दे। चाइनीज़ की जो, uh, स्टेट कंट्रोल मीडिया है ग्लोबल टाइम्स, उन्होंने कहा कि ये after both sides agree to negotiate, जब दोनों साइड्स ने अग्री किया कि हम नेगोशिएट करेंगे, यहाँ पे डिस्कशन करेंगे, तो यहाँ पॉसिबल कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। प्रोविजनल यूरोपियन यूनियन ड्यूटीज़ है अड़तीस परसेंट तक की, इतना ड्यूटी इन्होंने इंपोज किया है पिछले दस दिन, दस दिन पहले imported Chinese made electric vehicles पर, और ये चार जुलाई से इंप्लीमेंट हो जाएगा यूरोप में। सो, यहाँ पे चाइनीज़ ब्लॉक का कहना है कि ये एक्सेसिव है और ये बिल्कुल अनफेयर है, ये बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। एंड यूरोपियन कमीशन ने कहा है कि टेक्निकल टॉक्स होंगी चाइनीज़ ऑफिशियल्स के साथ ब्रसेल्स में, एंड उन्होंने एम्फेसाइज किया कि कोई भी जो निगोशिएटेड आउटकम हो इन्वेस्टिगेशन की, ये इफेक्टिव होना चाहिए इन एड्रेसिंग इंजरियस सब्सिडाइजेशन। उनका ये कहना है कि कोई भी आप बातें करो हमसे, डिस्कशंस करो, ठीक है, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़रूरी है, और यूरोप ये बात सही भी कह रहा है कि चाइना इतना हेविली सब्सिडाइज कर देता है ना, अ, प्रोडक्शन को, जैसे इन्होंने पहले दस साल पहले, बीस साल पहले सोलर इक्विपमेंट्स के लिए किया कि पूरी दुनिया में सोलर इक्विपमेंट्स पे इन्होंने कब्जा कर लिया और मैन्युफैक्चरिंग पे भी इसलिए कब्जा कर लिया क्योंकि इनके प्रोडक्ट सस्ते हैं, सस्ते इसलिए हैं क्योंकि इनकी गवर्नमेंट खुद ही इन्हें सब्सिडी प्रोवाइड कर रही है। तो यूरोप का भी सही कहना है कि यूरोप में और कहीं और भी दुनिया में जो कार बन रही है वहाँ सब्सिडीज़ उन्हें नहीं मिल रही है, वो कंपनीज खुद खर्चा उठा रही हैं, ठीक है, इतनी नहीं मिल रही है जितना चाइना दे रही है, ठीक है, उनका ये कहना है। ऐसा हो सकता है कि चाइना से भी ज़्यादा दे रही है कोई कंट्री, एंड ये चीज़ें हमें इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए जब हम डिस्कशंस करें, उनका ये कहना है। तो यहाँ सीरियस मूवमेंट ऑफ प्रोग्रेस की एक्सपेक्टेशन है चाइना से, जर्मन चांसलर का ये कहना है। और चाइना ने रिपीटेडली लगातार कहा है ईयू को कि अपने टैरिफ्स को कैंसिल करे और निगोशिएट करे, डिस्कशंस करे, क्योंकि बीजिंग नहीं चाहता कि एक फिर से नया एक टैरिफ वॉर शुरू हो जाए। देखिए यहाँ लिखा है इन्होंने, Beijing does not want to be embroiled, फंसना नहीं चाहता ये टैरिफ वॉर में जो ऑलरेडी किसके साथ चल रहा है, यूएस के साथ, ठीक है। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के टाइम पे शुरू हुआ और अभी भी कंटिन्यू चल रहा है। बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने भी इसे आगे और बढ़ाया। सो, ये इशू चाइना लेट से किस तरीके से सॉर्ट करता है यूरोप के साथ, वी हैव टू सी कि चार जुलाई से क्योंकि ये इम्पोज हो जाएगा तो वी हैव टू सी कि क्या यूरोप इस डिसीजन को वापस लेता है या नहीं उससे पहले। Jain raises 5.3 billion dollars biggest in biggest hedge fund debut since 2018। Bobby Jain, आप पिक्चर देख रहे हैं इनकी, ये सीईओ हैं और चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर हैं जैन ग्लोबल, ठीक है। एक मल्टी स्ट्रैटेजी इन्वेस्टमेंट फर्म है, 2024 में इसे फाउंड किया गया और इन्होंने 5.3 बिलियन डॉलर्स कमिटमेंट में हासिल किए हैं अपनी new multi strategy hedge fund के लिए। तो ये सबसे बड़ा फंड रेजिंग हॉल है since Exodus Point Capital Management record debut. ये फर्म्स क्या हैं मैं बता दूं, जैसे आप लोग और हम, ठीक है, हम नॉर्मल नॉर्मली हम क्या करते हैं, पैसा म्यूचुअल फंड में लगाते हैं और वो फंड मैनेजर्स उन्हें मैनेज करते हैं। लेकिन जितने भी H N I, ultra H N Is है मैं बोलूँगा, ये पैसे म्यूचुअल फंड्स में तो डालते हैं बट इनके पैसे हेज फंड्स भी मैनेज करते हैं। और जैन ग्लोबल एक ऐसा ही मल्टी स्ट्रैटेजी हेज फंड है जिन्होंने साढ़े पाँच बिलियन डॉलर्स की कमिटमेंट रेस कर लिया। मतलब ये इतना पैसा लोगों से लेकर, बड़े क्लाइंट से लेकर मैनेज करने वाले हैं। एक जुलाई से ये स्टार्ट कर रहे हैं और ये न्यूज़ में इसीलिए आ रहा है क्योंकि 2018 से लेकर सबसे बड़ा डेब्यू है, शुरुआत ही साढ़े पाँच बिलियन डॉलर से करना। तो जैन ग्लोबल शुरुआत करेगा एक जुलाई से, अकॉर्डिंग टू द पीपल जो फेमिलियर हैं इस मैटर से। एंड यहाँ पे इन्होंने commitments, endowments, foundation, family offices, bank के वेल्थ प्लेटफॉर्म और सॉवरेन वेल्थ फंड से लिया है। एंड जैन है कौन, मैं आपको बता दूं, ये फॉर्मर को चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर है मिलेनियम मैनेजमेंट के। एंड इन्होंने मिलेनियम मैनेजमेंट फंड, मैं आपको बता दूं, आप गूगल कर सकते हैं कि one of the most successful fund रहा है पूरी दुनिया का। So it's not a very normal thing कि आप मिलेनियम मैनेजमेंट फंड में काम करें और वो भी उसके आप को चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर हो। So yes he has the merit he has जो ये बैक कर, इनका जो एक्सपीरियंस है ये बैक करता है इतने बड़े फंड को ये मार्क करना साढ़े पाँच बिलियन डॉलर जो लोगों ने इन पर ट्रस्ट करके इन्हें दिया है। सो, हम लोग इसमें पैसा नहीं लगा सकते because hedge fund managers के कुछ कंडीशंस होते हैं और कुछ इंडिया में भी अगर आप देखेंगे गवर्नमेंट की कंडीशंस है कि आपकी इनकम लेट से एक करोड़ होनी चाहिए कम से कम और नेटवर्थ भी आपका अच्छा खासा होना चाहिए दस करोड़ या आठ करोड़, तब आप किसी हेज फंड मैनेजर को पैसा दे सकते हैं इन्वेस्ट करने के लिए, नहीं तो आप नहीं दे सकते। तो इन्होंने दस बिलियन डॉलर्स का टारगेट रखा था लेकिन वो नहीं कर पाए, पाँच से छः बिलियन डॉलर इन्होंने लेकिन टारगेट रिड्यूस करके अचीव कर लिया और अपनी फ़ीस भी यहाँ पे इन्होंने कट की। Critical mineral bidding, mining major skip auction. यहाँ पे बात किसकी हो रही है? हम कुछ दिन पहले ही जब डिस्कस कर रहे थे तो मैंने एक बात कही थी, काफ़ी सारे आर्टिकल्स क्योंकि हम कवर कर भी चुके हैं माइनिंग से रिलेटेड, तो मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से पिछले 20 सालों में आप देखें, सॉरी पिछले 100 सालों में जिन भी कंट्रीज़ के पास पेट्रोल एंड डीजल था, दे वर वेरी पावरफुल, ठीक है, इन अ सेंस कि उनके पास एनर्जी का सोर्स है। आप चाहे खाना उगा लें, लेकिन उगा भी नहीं सकते वैसे बिना एनर्जी के, लेकिन अगर आप उगा भी लें तो उसे कन्वर्ट करने के लिए, फूड में प्रोसेस करने के लिए हमें एनर्जी चाहिए। किसी भी कंट्री को सस्टेन करने के लिए बेसिक नेसेसिटीज़ क्या है? एक क्या है? एनर्जी, ठीक है, फूड, ये दो चीज़ें अगर किसी भी कंट्री के पास है तो वहाँ चाहे डेमोक्रेसी ना हो, चाहे वॉर हो, कुछ भी हो, वहाँ शांति बना के रखना इज़ नॉट वेरी डिफिकल्ट अगर आप लोगों को फूड दे रहे हैं और लोगों को एनर्जी दे रहे हैं। तो mining major skip auctions, critical mineral bidding, यहाँ पे मैंने ये बात इसलिए कही क्योंकि यहाँ पे टर्म लिखा है क्रिटिकल मिनरल्स। क्रिटिकल मिनरल्स के बारे में ज़रूर पढ़िएगा, ठीक है। अपकमिंग ये बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है अगले पचास साल के लिए, क्योंकि जैसे पेट्रोल डीजल की खोज हो रही थी हर कंट्री में कि क्या हमारे पास है या नहीं है, वैसे ही क्रिटिकल मिनरल्स हो गए हैं, क्रिटिकल मेटल्स, हम इन्हें स्ट्रैटेजिक मिनरल्स भी बोलते हैं, स्ट्रैटेजिक मेटल्स भी बोलते हैं। ये वो मिनरल्स और मेटल्स हैं जो यूज़ होते हैं क्लीन एनर्जी में, क्लीन एनर्जी टेक्नोलॉजी में। बहुत ही एक्सपेंसिव है ये, मैं आपको बता दूं, और बहुत ही कम कंट्रीज़ है जो डोमिनेट कर देती है इनके प्रोडक्शन में और माइनिंग में। क्लीन एनर्जी, सोलर आप यूज़ करते हैं, ठीक है, आप ईवीज बना रहे हैं, बैटरी टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं, बिना स्ट्रेटेजिक मेटल्स के एक भी काम नहीं होने वाला, कोई ईवी नहीं बनने वाली। सो, जिस भी कंट्री के पास यह है डोमिनेट करेगा इस चीज़ में, कोई भी कंट्री, सो वो ग्लोबली काफ़ी हद तक पूरे एनर्जी मार्केट पे कब्जा रखेगा। तो ये एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट सेगमेंट बन गया है हर कंट्री के लिए। तो यहाँ पे हम क्रिटिकल मिनरल ऑक्शन कर रहे थे इंडिया में, जितने भी माइनिंग साइट्स हैं उन्हें उनका ऑक्शन चल रहा था। एंड यहाँ पे देखिए कि हम बिल्कुल भी माइनिंग इंडस्ट्री को एंथ्यूज़ नहीं कर पाए, ठीक है, उन्हें खुश नहीं कर पाए इस वाले ऑक्शन से, क्योंकि यहाँ पे 50% से भी लेस सक्सेस रेट रहा ऑक्शन का, ठीक है, और कई सारे ऑक्शन तो कैंसिल ही हो गए क्योंकि कोई रिस्पॉन्स ही नहीं आया, इतना लो रिस्पॉन्स था। तो रिजल्ट्स अनाउंस किया है मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने मंडे को, जहाँ पे 6 लेसर नोन कंपनीज हैं जो प्रेफर बिडर्स बन के आई हैं। एंड, uh, इनमें अग्रसेन स्पॉन्ज है, Kundan gold mines, Dalmia Bharat refractory, Sagar stone industries and Maiki south mining. Union minister का कहना है कि उन्होंने अनाउंस कर दिया है रिजल्ट्स को और फोर्थ राउंड भी क्रिटिकल मिनरल ऑक्शन का और स्ट्रेटेजिक मेटल्स का लॉन्च कर दिया है और ये ब्लॉक्स अब पुट ऑन सेल हैं ऑलरेडी, तो इन पे कंपनीज बिड कर सकती हैं। तो इंडिया क्या चाहता है कि हम लोग जो भी क्रूशल मिनरल्स और मेटल्स हैं ना, इनको डोमेस्टिकली क्या करें, प्रोड्यूस करें। हम ऑफकोर्स आत्मनिर्भर भारत की बात करते हैं, मेड इन इंडिया की बात करते हैं, तो मिनरल्स मेटल्स ये सारी चीज़ें तो हमें खुद ही प्रोड्यूस करनी चाहिए और इम्पोर्ट पे हमें डिपेंडेंस कम करना है, उल्टा हम तो एक्सपोर्ट करना चाहेंगे। लेकिन ये लैक लेस्टर रिस्पॉन्स क्यों है? क्या कंपनीज पार्टिसिपेट नहीं करना चाहती इसमें? देखिए लैक लेस्टर रिस्पॉन्स आया है क्यों? Due to lack of clarity of potential data of reserves. Companies कह रही हैं कि जो भी रिजर्व्स है ना इस माइन में, लेट्स से मैं माइन खरीद रहा हूँ कोई भी, उसमें कितना कोल, कितना मेटल, कितना निकल कोबाल्ट होगा, इसको लेके क्लैरिटी नहीं है। तो हो सकता है कि मैं बहुत ही ज़्यादा ओवर एस्टिमेट करूँ और उतना वहाँ से मुझे प्रॉफिट ना हो, निकले ना, मेरा पूरा इन्वेस्टमेंट बेकार हो जाए। And this is a very big risk, right? क्योंकि किसी भी माइनिंग कंपनी का पूरा प्रॉफिट डिपेंड इसी बात पे करता है। और अगर यहाँ पे क्लैरिटी है, इसका मतलब गवर्नमेंट या तो जल्दीबाजी कर रही है या कुछ ऐसा रीज़न हो सकता है कि जिसकी वजह से डेटा पूरा क्लियर नहीं है। तो कोई भी इन्वेस्ट नहीं करना चाहता जब डेटा ही अवेलेबल ना हो रिजर्व्स का। तो ये फर्म्स, जो भी ये फर्म्स हैं, इनका ये कहना है कि इनकी कैपेबिलिटी है जो माइनिंग की is in big question now, और ये कंपनी शायद माइन भी ना कर पाए। और ये डेवलपमेंट कब आ रहा है? जब मिनिस्ट्री ने ऑलरेडी 14 ब्लॉक्स कैंसिल कर दिए हैं आउट ऑफ 18 जो क्रिटिकल मिनरल्स के लिए लॉन्च हुए थे in the second tranche of February 29। Mines ministry के हिसाब से अब देखिए, हम सिर्फ आर्टिकल में ये पढ़ रहे हैं कि कितना कम रिस्पॉन्स है, कंपनीज बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है इन माइंस में ऑक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए। एंड गवर्नमेंट को इनकी बात अब सुननी चाहिए एंड जो भी डेटा है जो इन कंपनीज को चाहिए ये प्रॉपर तरीके से डिस्क्लोज करना चाहिए। तो ओवरऑल हम यही पढ़ रहे हैं इस पूरे आर्टिकल में कि किस तरीके से जो 6 ब्लॉक्स जैसे कि graphite, manganese, phosphorite, lithium, rare earth metals जो लोकेटेड है ओडिशा, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ में, यहाँ हाईएस्ट ऑक्शन प्रीमियम था 400% उत्तर प्रदेश के फॉस्फोराइट ब्लॉक का जो सागर स्टोन को मिला है, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी माइंस, माइंस अभी अब ऑक्शन हो रहे हैं। सबसे बड़ा इशू क्या है यहाँ पे कि डेटा नहीं है, पता नहीं कितना हम एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे, कितना एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे, कितना प्रॉफिट होगा, कितना रेवेन्यू जनरेट होगा, nobody knows. It's a big bet जो कंपनीज नहीं लेना चाहती। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।